नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS और मैं हूं आपके साथ दिनेश कुमार। लगातार जिस प्रकार देखा जा रहा है कि अंजू जो अब फातिमा बन चुकी थी पाकिस्तान में, वो भारत लौट चुकी हैं और वह अपने बच्चों से मिलने का दावा कर रही हैं। अंजू ने जिस प्रकार से बाघा बॉर्डर पर मीडिया कर्मियों के सामने अपनी बात को सामने रखते हुए कहा कि वह भारत अपने बच्चों से मिलने के लिए आई है, उसे अपने बच्चों की याद आ रही थी और इस फैसले से वह काफ़ी संतुष्ट है क्योंकि वह अपने बच्चों से मुलाकात करना चाहती हैं। अब आगे anju pakistan जाएगी या फिर भारत में ही रहेगी, ये तो भविष्य के गर्भ में छुपा है। लेकिन आपको बता दें कि अंजू भिवाड़ी राजस्थान के जिस सोसाइटी में रहती थी अपने पति के साथ, अब उनके पति जो है वो सोसाइटी को छोड़कर जा चुके हैं। जी हाँ, पिछले दिन दिनों जिस प्रकार से अंजू की वापसी की खबरें आई, उसके बाद से लगातार यही कयास लगाए जा रहे थे कि अंजू कहीं ना कहीं अब अपने पति के साथ ही रहने वाली है। वहीं उसके पति अरविंद ने अंजू को स्वीकार करने से मना कर दिया था। अंजू के पति अरविंद का कहना था कि वह अंजू को किसी भी कीमत पर अब स्वीकार नहीं करेंगे, क्योंकि जिस प्रकार से उसने इस्लाम धर्म को कबूल किया और वहाँ पर फातिमा नाम रखकर और वह उसने नसरुल्लाह के साथ शादी रचाई और वहाँ पर चार महीने के लंबे वक्त तक रुकी। आपको बता दें कि अंजू भिवाड़ी के राजस्थान में रहती थी। उसका जन्म मध्य प्रदेश के जालौन में हुआ था और वहाँ से लगातार जिस प्रकार से भिवाड़ी से वो पाकिस्तान चली गई थी, ये खबरें जो है करीब चार महीने पहले सामने आई थी। तमाम तस्वीरें भी वायरल हुई थी, जिनके माध्यम से कहीं ना कहीं यही कयास लगाए जा रहे थे कि अब अंजू भारत नहीं आने वाली है, लेकिन वह भारत लौट आई हैं और अपने बच्चों से मिलने का दावा कर रही हैं। आपको बता दें, भिवाड़ी की जिस सोसाइटी में अंजू के बच्चे और उसका पति रह रहा था, वहाँ के स्थानीय लोगों से पता चला है कि अंजू का जो पति है वो अपने बच्चों के साथ सोसाइटी छोड़कर जा चुका है। हालांकि कहाँ पर गए हैं, कहाँ क्या कर रहे हैं, कहाँ रह रहे हैं, ये अभी तक इस चीज़ का कोई खुलासा नहीं हो पाया है। पुलिस लगातार इस मामले की जांच में जुटी है और आगे आने वाले वक्त में इस चीज़ का खुलासा हो पाएगा कि कहाँ अरविंद चला गया है और कहाँ पर वो अपने बच्चों के साथ अब रह रहा है। आपको बता दें कि 23 जुलाई को जिस प्रकार से अंजू भारत से पाकिस्तान गई थी, उसके बाद धोखाधड़ी का आरोप लगाते हुए उसके पति अरविंद ने भिवाड़ी पुलिस कमिश्नरेट में एक एफआईआर दर्ज करवाई थी और एफआईआर के आधार पर अब कहीं ना कहीं एएसपी जो थे भिवाड़ी के, उनका कहना है दीपक सैनी का कि हम उस मुद्दे पर लगातार नज़र बनाए हुए हैं। इस तमाम घटना पर पुलिस अपना संज्ञान ले रही है और आने वाले दिनों में पुलिस पूछताछ के लिए कहीं ना कहीं अंजू को गिरफ्तार कर सकती है। वहीं जब अंजू के वापस भारत लौटने की बात आई तो अंजू के पिता गया प्रसाद ने साफ तौर पर कहा कि वह अब मेरी बेटी नहीं है। जिस प्रकार से वह हमारा विश्वास तोड़ के पाकिस्तान में गई है तो निश्चित तौर पर अब वह स्वीकार करने लायक नहीं है और मैं किसी भी मामले में अब दखल अंदाजी देने वाला नहीं हूं, क्योंकि वह मेरे साथ नहीं रह रही थी। अरविंद और अंजू का अब अंतरिम मामला है कि वे एक साथ रहेंगे या फिर अलग-अलग रहेंगे। बहरहाल इस पर कोई अपडेट सामने नहीं आ पाई है, लेकिन जांच एजेंसियां लगातार अंजू से पूछताछ भी कर रही हैं और वह एक बार फिर से अपने बच्चों के साथ रहने का दावा ठोकती नजर आ रही है। इस खबर में फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।